हरियाणा के मेवात में सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर हथियारों के साथ फोटो अपलोड करके पोज बनाएँ तो होगी कानूनी कार्रवाई। हर्ष फायरिंग किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अवहेलना पर होगी बड़ी कार्रवाई। सोशल मीडिया पर है मेवात पुलिस की पैनी नज़र। आपको बता दें कि नूंह पुलिस अधीक्षक वरुण सिंगला ने कहा है कि आमतौर पर एक दूसरे के देखा देखी कई युवा हथियार लेकर उसे लहराते हुए अलग अलग पोज में फोटो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर देते हैं, जिससे समाज में बहुत गलत संदेश जाता है तथा समाज में अपराधी प्रवृत्ति को बढ़ावा मिलता है। इस प्रकार का गैर कानूनी कार्य करने में जिस व्यक्ति का हथियार होता है और जो फोटो अपलोड करता है, वह दोनों ही दोषी होंगे। अधिकतर मामले हर्ष फायरिंग से जुड़े होते हैं, जो कि गैर कानूनी है। हर्ष फायरिंग करने वालों के विरुद्ध नूंह पुलिस सख्ती से कार्रवाई करेगी। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग पर नूंह पुलिस की पैनी नज़र है। पुलिस अधीक्षक ने आम जनता को जागरूक करते हुए निर्देश दिए हैं कि कोई भी लाइसेंस शुदा हथियार धारक अपने हथियारों को किसी भी सूरत में अन्य व्यक्ति को ना सौंपें तथा किसी भी व्यक्ति के साथ द्वारा इस प्रकार से हथियारों का प्रदर्शन नहीं किया जा सकता। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी और हथियार का लाइसेंस रद्द किया जा सकेगा। यह एक बहुत ही गलत प्रवृत्ति है। इससे युवा वर्ग भ्रमित होकर पथभ्रष्ट होने की संभावना बनी रहती है। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
देखिए ये आज के टाइम में जिला पुलिस द्वारा नोटिस किया गया है कि काफ़ी युवाओं में अवैध हथियार के प्रति एवं अवैध हथियार को रखना एवं उससे फायरिंग करना इत्यादि के जो शौक है वो बढ़ रहा है और लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल पे, सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पर अवैध हथियारों के साथ फ़ोटोज़ लगाते हैं एवं मौका लगने पर कहीं ना कहीं हर्षोल्लास में ये इन अवैध वेपन से फायरिंग करते हैं। इन मामलों पे जिला पुलिस काफ़ी सतर्कता से काम कर रही है। किसी भी सूचना पर जब भी कोई अवैध वेपन के साथ फ़ोटो की हमारे को सूचना मिलती है, हम तुरंत उस संबंधित व्यक्ति को बुलाते हैं एवं उनके ऊपर मुकदमे दर्ज करते हैं एवं उन वेपन्स की रिकवरी करते हैं। तो मैं सभी जिला वासियों से मैं ये मेरी ये वार्निंग भी है उन क्रिमिनल्स के लिए जो इस प्रकार की एक्टिविटीज़ में संलिप्त हैं एवं बाकी जिला वासियों से भी मेरी यह रिक्वेस्ट है कि आपके पास इस तरह के कोई भी अगर प्रोफाइल फ़ोटो, कोई भी इस तरह का इंसिडेंट जिसमें हर्ष फायरिंग की आपको सूचना हो तो आप तुरंत हमारे मुख्यालय पर दें, संबंधित थानों में दें। हम इस पर त्वरित कार्रवाई करके और हम इस इस चीज़ को बिल्कुल ख़त्म करना चाहते हैं। Thank you.